नॉर्मल तो ये पूरी लिस्ट हमने देख ली। इसके अलावा और कुछ ग्लैंड्स होते हैं जिनको हम हार्मोन्स, जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम में कुछ हार्मोन्स हैं तो उसे हम कहते हैं गैस्ट्रो, पेट, इंटेस्टाइन, स्टमक और इंटेस्टाइन के बीच में उस रास्ते में कुछ ग्लैंड्स होते हैं, जैसे कि गैस्ट्रिन हार्मोन बनाने वाले, सिक्रेटिन बनाने वाले, cholecystokinin and gastric inhibitory peptide hormone. Gastrin करता क्या है? ये सिक्रीशन करता है एचसीएल का एंड पेप्सिनोजिन का, जो कि डाइजेशन में हेल्प कराया जाता है, ये ग्लैंड से सिक्रेट किया जाता है। सिक्रेटिन क्या करता है? सिक्रेटिन कराता है पैंक्रियास का एक्सोक्राइन पार्ट और पैंक्रियास के एक्सोक्राइन पार्ट को ऑर्डर देता है ये सिक्रीट करने का, जिसकी वजह से वाटर और कार्बोनेट बाइकार्बोनेट आयंस को एक्सेप्ट कर कर, उसको रिसीव कर कर, यूज कर कर पैंक्रियाटिक जूस बनाने में यूज करता है। कोलसिस्टोकाइनिन दोनों पर अपना इफेक्ट दिखाता है, पैंक्रियास के ऊपर भी और गॉल ब्लैडर के ऊपर भी, जिसकी वजह से पैंक्रियाटिक जूस का और बाइल जूस दोनों, जैसे कि पैंक्रियास रहा तो पैंक्रियाटिक जूस बनाता, गॉल ब्लैडर रहा तो बाइल जूस को बनाता। अब ये गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड, ये जो गैस्ट्रिन है कि हार्मोन, ये इसको रोकने के लिए ऑर्डर होता है, सिक्रीशन एंड मोबिलिटी इनहिबिट करता है इसकी। Then hormones of heart, अब ये देख लिया हमने कि जो हार्मोन नॉर्मली नहीं कंसिडर करते वहां पे हार्मोन। अब यहां पर भी एक हार्ट, नॉर्मली हार्ट को हम समझते हैं पंपिंग ऑर्गन है, जहां पर सिर्फ वो ब्लड आता है, ब्लड को पंप करता है, ब्लड बाहर निकालने का, ऑक्सीजन आना, लेकर पहुंचाना, न्यू। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग हार्मोन्स बनाए जा रहे हैं। एट्रियम की जो वॉल होती है, वॉल के ऊपर का जो कंपार्टमेंट है, चेम्बर, इसे एट्रिया कहते हैं, एक हार्मोन, पेप्टाइड हार्मोन जिसका नाम एट्रियल नाइट्रेटिक फैक्टर है, ये सिक्रीट किया जाता है। ये कब सिक्रीट किया जाता है? जैसे ग्लोमेरुलस का फिल्ट्रेशन रेट बढ़ता है किडनी का, तो वहां के प्रेशर के इंक्रीज होने के बाद उसको प्रेशर कम कराने के लिए यहां पर होता है, ये प्रेशर कम कराने का काम करता है। It causes the dilation of the blood vessel, जिसके वजह से ब्लड प्रेशर जो बढ़ा था किडनी में वो लेवल कर दिया था, ये हार्मोन हो गया। बाद में हार्मोन्स ऑफ किडनी, किडनी में भी कुछ हार्मोन बन रहा है, क्या बनता है? किडनी के अंदर पेप्टाइड हार्मोन जो कि जक्स्टाग्लोमेरुलर एपरेटस से सिक्रीट किया जाता है, जिसका नाम है एरिथ्रोपोइटिन। ये जक्स्टाग्लोमेरुलर एरिथ्रोपोइटिन करता क्या है? ये देखो आप, बड़े इंटरेस्टिंग है। किडनी कहाँ है? किडनी यहां पर लोकेटेड है हमारे, और ये किडनी का सिक्रेशन कहाँ है? यहाँ जा रहा है बोन के, बोन के अंदर के रेड बोन मैरो में, लॉन्ग बोन के पार्ट में, रेड बोन मैरो में, यहां से निकलता है एरिथ्रोपोइटिन, आरबीसी का प्रोडक्शन किया जा रहा, तो आरबीसी प्रोडक्शन करने में काम करता है एरिथ्रोपोइसिस।
This is the cells which plays the important role. Then the hypothalamus, last hormone system है हाइपोथैलेमस। ये कि शुरू से हमने देखे, स्टार्टिंग का चैप्टर ही शुरू करे थे हमने हाइपोथैलेमस बॉस, ये सबका बॉस है। जितने भी हार्मोन्स के ऑर्डर यहाँ निकल रहे, पिट्यूटरी ग्लैंड ने ऑर्डर सबको दिया, वो ये था हाइपोथैलेमस। तो हाइपोथैलेमस में कुछ न्यूरॉन्स है जो सिक्रीट करते हैं, उन्हें कहते हैं न्यूरोसिक्रेटरी सेल, जैसे कि सुप्राऑप्टिक, पैरावेंट्रिकुलर, डॉर्सोमेडियन, वेंट्रोमेडियन, ये रिलीज करते हैं हार्मोन्स, जो कि एक रिलीजिंग फैक्टर एसीटीएच को, इनहिबिटिंग फैक्टर या फिर, अ, रिलीज एंड इनहिबिट, दो ही ऑर्डर होते हैं यहाँ पर अलग अलग साथ जो हार्मोन हमने पिट्यूटरी ग्लैंड में सबको ऑर्डर ये देने का और रोकने का काम करता।